हाई एब्रेवन दिस इस शीतर शर्मा मैं आपकी जीए जीएस पेकिल्टी ओन ओलिफ बोर्ड एन आज हम करने वाले हैं ससी सीजेल 2022-2023 ओल इंडिया वीकली लाइफ टेस्ट टियर वन का जिसका जीएस वीडियो सॉलुशन हम यहाँ पर करने वाले हैं जिसमें आपको मैं ज आपका उसे पहले आपको बता दू कि ओलिफ डाट इन की वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको लिंक मिल जाएगा ओलिबूड आपका तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस टाइप के डेली यहाँ पर डेल करके लॉगिन करके दे सकते हैं याus Yeah और अपक了 हूँ अमग रहत पालेंगे मैंडिलें ऑनली जो है जब कि इसमें श्री क्रिशना नलीन जो है यह गिटारिस्ट है यानके गिटार बजाते हैं जुबिन मैता इनको पदम भूशन भी मिल चुका है और ये classical music के लिए काफी famous है शास्तिर संगीत के लिए वो भी कैसा शास्तिर संगीत आपका western और eastern classic music के अदर जुबिन मैता को पदम भूशन भी मिल चुका है और टीके मूर्थी जो इनमें से है वो क्या है मृदंगम प्लेयर है मृदंगम जो है वो इनका musical instrument है next question था यहाँ पर in which state of India is the rati breed of cattle predominantly found यानि कि भारत के एक इस राज्ये में राठी नसल की मौवेशी यानि कि basically हम बात कर रहे है गाए वगरा की तो यहाँ पर गाए भैस जो है यह इस टाइप का जो cattle है इसमें राठी breed किदर पाया जाता है तो answer क्या हो जाएगा राजस्थान हो जाएगा राठी जो है एक यहाँ पर राजस्थान की खुद की ही एक गाए भैसों की एक क्या है जिन्दी जो गाय है साहिवाल नाम से ये जर्णली पाई जाती है पंजाब, हर्याना, करनाटक, तामिल नाड़ो और केला और उडिसा जैसे शेत्रों में जर्णली ये कहाँ पर पाई जाती है इन भागों में पाई जाती है इसका ओरिजिन कहीं न कहीं पाकिस्तान में भी है next is यहर कंकरेज जो यह एक प्रजाती है यह पाई जाती है गुजरात में हरियाना जो है ये करनाल हिसार और गुजरात डिस्टिक जो पड़ती है हरियाना की दिल्ली और Western MP के अंदर इस breed की भी आपको गाय मवेशी देखने को मिलेंगे यहाँ पर आता है कंगायम यह आपको कोयम बटूर, रोड, नमकल, करूर, दिंडिगुल यह जो district है तामिलाडू तो basically यह तामिलाडू के अंदर इन कुछ districts के अंदर आपको यह कंगायम नाम की जो यह गाय है यह देखने को मिलेंगी यह मवेशी देखने को मिलेंगे next is there which of the following statement is not true for ions, ions के लिए यहाँ पर इन में से कौन सा statement जो है वो true नहीं है, options यहाँ पर आपको दिये हुए है, compounds, composed of metals and non-metals, contains specially charged यहाँ पर कुछ charged species होती है, जिनको हम क्या कहते है, ions कहते है फिर यहाँ पर इन्होंने क्या बोला, फिर इन्होंने बोला कि यह आयन जो है, यह consist कर सकते हैं, single charged atom और a group of atom that have a net charge on them, third यहाँ पर बोला, negatively charged ion is called keton and positively charged ion is called anod, तो यहाँ पर answer correct क्या हो जागा, क्योंकि आपसे यह पूछा है कि इसमें से गलत कौन सा होगा, तो गलत हो जाए है, anion और positively charged को बोलते है, ketion, तो इसने क्या किया था, उल्टा कर दिया था, बाकि यह जो पहले ही यहाँ पर तीन थे, यह तीनों के तीनों क्या थे, सही थे, कि जितने भी compounds होते है, metal और non metal से बने हुए, उनके अंदर कुछ एक charged species होती है, एक charged items होते है, जिनको negatively charged ions को हम ब metal के अंदर present होते है, यह single charged भी हो सकते है, या फिर आपको यहाँ पर a group of atom भी यहाँ पर मिल सकता है, इनके अंदर as a charged species, next is which of the falling stars is the nearest to the sun, इन में से कौन सा ऐसा तारा है, जो सूर्या के सब से निकट है, तो I am quite sure कि यह तो question आप सभी लोगों ने correct किया होगा, correct answer क्या होगा, proxima century, proxima century जो है, यह sun के सबसे ज़्यादा close पड़ता है, 4.2 light years distant पे, इतनी दूरी पर, ठीक है, आपको पता है कि यहाँ पर जब यह distance इदर measure करते हैं, तो वो किसमे होता है, light years के अंदर होता है, अगर हम cosmic universe की बात करें तो, proxima century जो है, यह closest star है to the sun, और इसको flare star भी कहा जात है, all known fair stars are red dwarves, यनि क्या बूला जाता है, लाल रंके होते हैं, और यह छोटे उसके अंदर होते हैं, flares यानि कि इसमें से जो अगने निकली होती है, intrinsically brighter stars are presentally detectable, इनको आप detect भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, चीक है, तो proxima century सबसे ज़्यादा closest है sun के, next is here for the taxation of virtual digital assets, budget 22 to 23 propose that any income from transfer of any virtual digital assets shall be taxed at the rate of how much percent, तो अभी यहाँ पर हमारा जो इस साल का budget आया था, तो उस पे बोला कि virtual digital assets, क्या होते हैं यह virtual digital assets, देखो एक बहुत अच्छा example देती हूँ, जिससे तुम्हारे mind काफी clear हो जाएगा, cryptocurrency, bitcoin आपने सुना है, cryptocurrency सुनी है आपने, तो यही digital assets होते इनको बुलते है virtual digital assets, अब यहाँ पर यह आपके cryptocurrency के form में हो सकते हैं, या फिर आपको कोई यहाँ पर gaming coin card मिलते हैं, या कोई gaming tokens मिलते हैं, government की तरफ से कोई token issue होते हैं, instead of some denomination, माल लीजे आपको 50,000 रुपे की जगा कोई एक token दे दिया, 50,000 रुपे का, और बोला कि जब आ digital form में होती हैं, तो यहाँ दग नहीं आपर आंसर क्या हो जगा, इसके उपर अभी इनों ने क्या बोला है, कि अगर ऐसा आपके पास में माल लीजे, आपने कोई cryptocurrency खरीदा है, उससे आपको जो भी returns आये हैं, जो भी income आपका generate हुआ है, उस पर कितना tax लेगी सरकार आप से 30 percent यहाँ पर tax लेगी, उसके अलावा यहाँ पर government ने बोला कि यह digital rupee भी लेके आने वाले हैं, ठीक है, digital rupee भी जो है, वो launch करने वाले हैं जल्दी, उसके अलावा इनों ने बोला कि यह digital banking units जो है, वो भी यहाँ पर establish करने वाले हैं, अब यह digital banking units जो है, यह initially कितनी establish करने वा के तौर पर तो यह डिजिटलाइजेशन का भी इस पर काफी ज़्यादा इंपक्ट है हमारी जितनी भी चीज़े होती है आपको याद अखना है कोई भी income आपको किसी भी virtual digital asset के transfer से बेचने से मिलती है तो उसको text किया जाएगा 30% से that is important next is certain plants need to be export to low temperatures कुछ एक पोदो को यहाँ पर काफी कम temperature चाहिए होता है यानि कि उनको ठंड़क चाहिए होती है ताकि वो जल्दी यहाँ पर full में जल्दी बदल सके यानि कि उनके अंदर full आ सके और वो यहाँ पर अच्छे से you know fertile हो सके और अच्छे से यहाँ पर उनके अंदर full आए और वो अच्छे से develop हो सके grow हो सके और इस treatment को क्या का जाता है जब भी किसी plant को low temperature यानि कि कम तापमान की आवशकता होती है फूल में बदलने के लिए या उसके अंदर full जल्दी लाने के लिए तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं बसंती करन याने की vernalization इसी को बोलते हैं इसके example अगर आप पूछेंगे तो जैसे कि आपके cabbages है यानि कि पत्ता गोबी गाजर sugar beets यह उसके examples है carrots, cabbage, sugar beets इसके example है in fact garlic जो है उसको भी winter के अंदर plant किया जाता है lesson जो होता है उसको सर्दियों में plant किया जाता है तो उसको भी याँ पर cold temperature चाहिए होता है तो वो भी vernalization के थू यहाँ पर क्या किया जाता है produce किया जाता है उसके अलाबा यहाँ पर जो इतने भी plants होते है तो उनके अंदर flower आना मतलब कि जल्दी उसके अंदर फल या सबजी भी आने वाली है ठीक है वो proper वहाँ पर उसमें reproduce करने वाला है अच्छे से तो उसका जो outcome होता है या पर हर plant के अंदर होता है कि कुछ short day plants होते है कुछ long day plants होते है यानि कि उन सबका अलग-लग nature होता है कि उनका photo period जो है उसका duration कितना होगा उनको पूरा दिन लगेगा आदा दिन लगेगा या फिर कम दिन लगेगा आदे दिन से भी कम लगेगा या आदे दिन से भी जादा लगेगा तो इस टैप से उनको short day plants long day plants और day neutral plants भी का आ जाता है जिन में से कुछ एक low temperature वाले जो plants होते हैं इस process को बोला जाता है vernalization next is year in 2022 Commonwealth Games Eldhouse Paul won the gold medal in which of the following sport इन में से कौन से sport के अंदर यहाँ पर Eldhouse Paul जो है उन्होंने क्या जीता है gold medal जीता है तो अभी मैं यहाँ पर आपके साथ में सारा का सारा Commonwealth Games का जो data है वो यहाँ पर आपसे share करने माले है तो देखना है यहाँ पर answer क्या होगा answer हो जाएगा boxer तो boxer एक तो आपकी निखत जरीन है एक अमित पंगाल है एक नीतू घंगास है इन्होंने क्या जीता है यहाँ पर इन्होंने जीता है gold medal यहाँ पर जो Eldhouse Paul है इन्होंने gold medal जीता है किसमे triple jump में तो अभी यहाँ answer आप क्या करोगे कि मैं triple jump होगा correct answer because मैं answer पहले बताना भूल गई तो यहाँ पर अगर आप से पूछेगा निखत जरीने किसमे gold medal जीता मैं उसने boxing में जीता है अमित पंगालने boxing में और नीतू गंगास जो है उन्होंने भी boxing में गोल्ड मेडल जीता है वहीं पर एक और gold medal आया elder horse fall लेके आया लेकिन किसमे triple jump के अंदर फिर यहाँ पर silver medal मिला सागर एहलावत को 92 kg के अंदर किसमे boxing category में ठीक है सागर एहलावत boxing लेकिन यहाँ पर silver medal मिला ठीक है अब यहाँ पर he lost by unanimous decision to delicious ori of England in the final तो England के जो यहाँ पर delicious ori जो थे उनसे यह हार गए थे क्योंकि यहाँ पर unanimous decision में यह हार गए थे उनसे इसलिए silver medal मिला इनको next है table tennis के अंदर mixed double duo जो था mixed double का मतलब क्या होता है कि एक यहाँ पर male होता है एक यहाँ पर female होता है तो यहाँ पर अचानता शरत कमल और श्रीजा अकुला इन दोनों को क्या मिला है gold medal मिला है किसमें मिला है table tennis में मिला है अचानता शरत कमल और स्रीजा अकुला होगा तो याद दखना table tennis से बिलॉंग करते हैं दोनों gold medal लेक्या है नेक्ष यहाँ पर Commonwealth के अंदर जो हमारी para table tennis player है भाविना पटेल, para table tennis मतलब कि जो आपके विकलांग श्रेनी में या person with disabilities के अंदर जो player होते हैं तो यह है तो table tennis player लेकिन with disability तो इसलिए इनको para athlete यानि की para table tennis player बोला जाता है और जो वो ना gold medal in women single class 3-5 इसके अलावा एक और हमारे para tennis player यहाँ पर table tennis player थे सोनल बेन मंगू भाविना पटेल इनको ब्रॉंज मिलता है तो सोनल बेन को ब्रॉंज मिला भाविना पटेल को क्या मिला gold medal मिला किसके अंदर table tennis के अंदर ठीक है तो table tennis में दो हमारे medal आगे gold medal भाव and bronze medal सोनल बेन फिर यहाँ पर क्या हुआ फिर यहाँ पर आपका जो इंडिया की hockey team है इन्हों ने यहाँ पर किसको हराया New Zealand को हराया 2-1 से और क्या जीता bronze medal जीता यहाँ पर तो यह काफी time बाद इंडिया की women team जो है यह कोई medal यहाँ पर जीती है international event में फिर यहाँ पर badminton के अंदर इंडिया की women's double duo था कौनसा ट्रीसा जोली ट्रीसा जोली बैडमिंटन गायतरी गोपीचंद बैडमिंटन दोनों ने मिलकी क्या जीता है bronze medal जीता है किसमे women's double में तो ट्रीसा जोली एन गायतरी गोपीचंद यह आपको याद अखना है उसके अलावा इन्हों ने हरा है तो इन्होंने भी bronze medal जीता इनसे जादा बड़े medal की उमीद थी पर यह bronze medal ही ला पाए फिर यहाँ पर इंडिया की दिपेका पलिकल जो है और साथ में सौरव घोशाल जो है इन्होंने क्या जीता इन्होंने bronze medal जीता किसमे mix doubles में और squash player है यह दोनों के दोनों ace players है squash के और दिपेका विमेंस के अंदर squash के अंदर है ठीक है उसके अलावा यहाँ पर इन्होंने जिनको हराया उसका नाम भी दिया हुआ है जोना एन कैमरों फिर यहाँ पर रवी धाया हमारे जो wrestler रवी धाया है इन्होंने olympics के अंदर भी silver medal जीता हुआ है विनेश फोगाट एन नवीन जो है इन्होंने gold medal जीता Commonwealth Games के अंदर तो wrestlers में रवी धाया, विनेश फोगाट एन नवीन, all three have won gold medal फिर women के अंदर यहाँ पर cricket की बात करें तो Australia ने यहाँ पर India को beat किया by nine runs to win gold medal in the women's cricket team, India की cricket team को यहाँ से किस पे संतुष्टी करनी पड़ी silver medal में क्योंकि Australia ने यहा अरादिया और Australia जीत किया gold medal, next यहाँ पर है during the reign of which Mughal Emperor was the fifth Sikh Guru known as Guru Arjan Dev executed, यहाँ पर किसके शाशनकाल में Mughal समराट जो इदर हुआ करता था उस वक्त पर उसने Guru Arjan Dev को जो की Sikhों के पांचवे Guru थे उसको फांसी दे दी थी, answer क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा जहांगीर के उसने यहाँ पर इसलिए पकड़ लिया था, arrest कर लिया था, क्योंकि वो खुसराओ जो इनका सबसे बड़ा बेटा था जहांगीर का, उसको support कर रहे थे, एक rebellion जो उन्होंने विद्रोच छेड़ा हुआ था खुसराओ उन्हें, जहांगीर के खिलाब उसमें जो Arjan Dev थे, वो Convert नहीं होंगा, इसलाम धरम परवर्तन नहीं करूंगा, इसलाम धरम नहीं अपना होंगा, तो इसके लिए उनको torture किया गया और उनको फासी दे दी गई, 1606 में, इसके अलावा एक और बार ऐसा हुआ था, जब हमारे जो सिक गुरू थे, 9th सिक गुरू, नाम क्या है उनका गुरू तेग बहादूर जी जो है, उनको भी एक मुगल शाशक के दरबार में फासी दी गई थी, तो गुरू तेग बहादूर जी जो है, इनको execute किस के court में किया गया, किस मुगल शाशक के दरबार में किया गया, तो यादकना औरंग जेव के दरबार में इनको क्या दिय गया था, फास ही दी गई थी, एक्जीक्यूट किया गया था, जो कि हमारे 9th Sikh Guru थे, और आपको पता है, total Sikh Guru कितने हैं, 10 Sikh Guru है, सबसे आखरी Sikh Guru कौन से थे, Guru Gobind Sikh. Next is the increase in which of the following implies, increase in production of goods and services, ये कह रहा है कि इन में से, अगर किस के अंदर increase आने का मतलब होता है कि actual में goods और services का जो वस्तु और सेवाएं हैं उनका उतुपादन बड़ा है ठीक है तो अब आपसे पूछ रहा है nominal GNP, real GDP, actual GNP या फिर per capita income देखो GDP क्या होता है answer यहां पर हो जाएगा real GDP में बताती हो क्यों हो जाएगा GDP का मतलब होता है कि जितना भी एक साल के अंदर किसी भी एक साल के अंदर आपके देश के अंदर total उतपादन कुल उतपादन वस्तु और सेवाओं का कितना हुआ है तो उसकी जो आखरी कीमत होती है उसको क्या कहते है GDP का आ जाता है यानि कि हमने जितना भी उतपादन हुआ ह उसको GDP बोलेंगे उस उतपादन की कीमत क्या है वो कितने मूल्य का है अब GDP जो है यहाँ पर दो तरीके की होती है एक होती है nominal, nominal GDP क्या है जहाँ पर आप उसको current prices यानि कि आज के prices पर उसको calculate करते हैं कि आज मेरा उतपादन इतना हुआ मैंने इतने वस्तु और सेवाओं का उ उन सब सेवाओं की और वस्तुओं की actual में price यानि की मूल्य ये है उस हिसाब से total जो value आई वो money के अंदर आज के prices आज के दाम के हिसाब से आपने calculate किया लेकिन real GDP क्या होता है जहाँ पर आप price increase जो हो रहा है उसको adjust कर लेते हैं यानि कि आप पिछले किसी एक base year के हिसाब से GDP को calculate कर रहे हैं तो उसमें actual पता लगता है कि actual में जो आपका value increase हुआ है वो वस्तुओं के उत्पादन की वज़े से increase हुआ है या फिर उसके मूले बढ़ने की वज़े से कीमत में इजाफा हुआ है ठीक है अब मैं बोलू कि ये pen जो है ये pen मैंने 2 pen यहाँ पर उत्पादन किया है 2 pen का तो मैंने बोला 2 pen और 2 pen कितने रुपे के 1 pen 20 रुपे का है दूसरा pen भी 20 रुपे का है तो 40 रुपे का मैंने बोला मेरा GDP है लेकिन वो मैंने निकाला आज की date पर लेकिन अगर मैं यहाँ पर price adjust कर दूँ मैंने बोला यहाँ पर 40 रुपे का मेरा GDP बढ़ा है पि टोटल GDP मैंने बोले 20 रुपे और आज भी मैंने 2 ही पेन का उत्पादन किया है लेकिन कीमत इनकी बढ़ने से GDP मेरी आ रही है 40 रुपे तो ये तो नहीं कह सकते हैं कि हमने उत्पादन जादा किया है क्यूंकि प्राइजिस की वज़े से वो थे तो 2 ही पेन लेकिन उस वक्त पर 20 रुपे के थे आज 40 के हैं तो GDP बढ़ा किसकी वज़े से बढ़ा प्राइज बढ़ने की वज़े से बढ़ा उत्पादन बढ़ने की वज़े से नहीं बढ़ा क्यूंकि ये क्या था नौमिनल GDP था लेकिन जब मैं इसको प्राइज से डिवाइड कर दू प्राइज तो मुझे पता चलेगा कि actual में increase हुआ ही नहीं क्यूंकि वो सिर्फ price increase हुआ था तो इसके लिए नापने के लिए जब increase in real GDP होता है वो बताता है कि actual में आपका production of goods and services increase हुआ है कि नहीं हुआ है और ये किस पर निकाला जाता है ये constant prices यानि कि पिछले साल के prices पर निकाला जा तो अब जैसे मैंने आप से का कि 2 pen का मैंने लिया तो मैं पिछले साल का price लोगे के चलूँगी या पिछले एक दो साल का जब 10 रुपे का price था तो मुझे पता चलेगा कि आज ये 2 pen जो है उस price पे निकाले तो भी 20 रुपे GDP आई और उस वक्त भी GDP 20 रुपे थी तो मैं हूँगी कि हा रियल GDP क्या हुआ है मेरा वो बड़ा है इसकी वज़े से क्या हुआ है production of goods and services मुझे पता चला कि वो भी बड़ा है next is ये श्रीजा अकूला who participated in 2022 Commonwealth Games is associated with which of the following अभी बात हुई थी श्रीजी अकूला के बारे में और शरत कमल के बारे में ये दोनों कौन से खेल स आंसर क्या हो जाएगा मैं मांसर हो जाएगा टेबल टैनिस से ये रिलेटेड थे शरत कमल और श्रीजा अकूला जो है इन्होंने Commonwealth Games में mixed टेबल टैनिस में गोल्ड मेडल जीता बिर्मिंगम के अंदर जो यहां पर यह हुआ था यह आपको याद अखना है इंडिया की men's team जिसके अंदर शरत जी सतिया और हरमीत दिसाई के साथ सनील शेटी जो थे इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है सिंगापुर को हरा के अगर हम टेबल टैनिस टीम की बात करें तो कौन सा मेडल जीता है टेबल टैनिस में गोल्ड मेडल next is here who among the following has become the first Indian psychologist to have been marked on the heritage wall of fame of the society for personality and social psychology in US US के अंदर यहाँ पर पहले ऐसे Indian psychologist कौन बने है जिनोंने यहाँ पर क्या जीता है मनो विज्यानिक psychologist मतलब भारतिय मनो विज्यानिक जिनोंने आपर संयुक्त राजे अमेरिका में society for personality and social psychology में heritage of heritage wall of fame में अपना नाम दर्च कराया है तो answer यहाँ पर क्या हो जाएगा तो यहाँ जखना रामधर सिंग तो यहाँ पर रामधर सिंग जो है इनका बहुत सारा you know contribution रहा है क्योंकि यह university professor रहे है अमरुत मोधी school of management of एहमदबाद university के अंदर तो इनको इसमें include किया गया है यह इकलोते ऐसे सामाजिक मनो विज्यानिक है जिने इस टाइप का यह सम्मान जो है दिया गया इनकी यह जो सम्मान है यह सबसे पहली बार 1974 में USA के अंदर Washington DC में दिया जाने लगा यह विश्व का सबसे बड़ी organization सबसे बड़ी संस्था है सबसे बड़ा संगधन है जो यहाँ पर मनो विज्यानिकों को क्या देता है इस टाइप का सम्मान देता है यहाँ पर रामधर सिंग जो है यह member of society रह चुके है 1990 में और 1992 में इसके fellowship भी इनको मिल चुका है यह एक political party है इंडिया के अंदर जो यहाँ पर 1947 में साथ party के fusion से जो यहाँ पर oppose कर रही थी इंदरा गांधी को आंसर क्या हो जाएगा इसके leader कौन थे भारतिय लोगदल के तो आंसर हो जाएगा मैम चौदरी चरण सिंग जो थे इसके क्या थे leader थे तो चौदरी चरण सिंग यहाँ पर आपकी इस party के leader रहे 1977 में जो आपकी यह party थी भारतिय लोगदल यह combine हो गई जनसंग और इंडिया नेशनल कौंगरेस के साथ और इनों ने क्या नाम लिया इस party ने एक नया नाम लिया जनता party का नाब यह नई जो जनता party थी इसने 1977 का election लड़ा यहाँ पर आपकी भारतिय लोगदल के symbol पर और यह बनी पहली ऐसी भारत की सरकार जो इंडिया नेशनल कौंगरेस के दौरा रूल नहीं की जारी थी यानि कि यहाँ पर जो पी-म बने थे 1978 के अंदर वो थे मौरार्जी दिसाए तो यह मैं सिर्फ 1978 से लेके 1980 तक ही यहाँ पर ऐसी non-government non-congresy government यहाँ पर रह भाई इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है पहला बोला मिशन इंदर धनुष जो है इसने यहाँ पर एक target रखा कि 90% immunization कवर यानि कि इन्होंने बोला 90% टीका करन जो कवर है कवर मतलब कि सबी लोगों का टीका करन करेंगे यह इन्होंने बोला कौन से year तक 2050 तक यह पहले ही चीज गलत हो जाएगी क्योंकि यह इन्होंने target रखा था 2020 तक फिर mission इंदर धनुष जो है यह बोला जा रहा है कि इसके target population में 5 साल के बच्चे हैं तो पहले याद रखना mission इंदर धनुष जो है का करन किया जाएगा इस vaccination के अंडर यहां पर किस टाइप के इस mission के अंदर वैक्सीन से दी जाएंगी तो दिफ्तेरिया पोलियो वूपिंग कफ मीजर्स टेटनस मैनिंग नाइटिस निमोनिया और हैपटेटिस बी के क्या लगेंगे टी के लगेंगे तो इकलोता यह चीज आज के बच्चे और गरबवती महिलाएं नेक्स यहां आपर है भारत की कौन सि मिनार दूसरी सबसे उची मिनार है इंडिया के अंदर तो आंसर क्या होगा तुम्हें पता है कि भारत की tallest मिनार कौन सी है कुतोब मिनार उसके बाद में दूसरी नमर पे कौन सी होगी वो होगी आपकी चांद मिनार जो है इसको बोला जाता है विक्ट्री यानि की जीत की मिनार भी इसे कहा जाता है तो चांद मिनार जो है यह सेकेंड टॉलेस्ट मिनार है इंडिया की आफटर दिल्ली का कुतुब मिनार जो की 1435 में इसको बिल्ड किया है किसने अलाउदिन बहमानी ने और यह किसलिए यहाँ पर किया था क्योंकि उसको दॉलताबाद महल जो है फॉर्ट जो है माराश्टा के अ आपक था जो स्लेव डाइनस्टी गुलाम वंश का शाशक था और जिसको कहें जिसको फाउंडर था संस्थापक था उसने बनाया था कंप्लीट कराया था इलतुत्मिश ने नेक्स यहाँ पर रहा है था हाइट ऑफ दे टावर इस 30 मीटर 210 फीट 70 फीट इन गर्थ अड़ ठीक है 70 फीट नीचे बेस का ही इसका है इसमें 24 चैंबर है और 4 इसके क्या है फ्लोर्स है यानि कि 4 इसके अंदर अलग-अलग मंजिले हैं और एक यहाँ पर छोटा सा मौस क्यान की मस्जिद भी है नेक्स यह आपका the fall in the sea surface temperature in the central and western pacific ocean below average is known as जब भी यहाँ पर surface sea surface जो है जो आपका क्या होता है समुदर की सत्य में तापमान की अंदर औसत से कम गिरावट आने को क्या कहते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा मैं मांसर हो जाएगा इसको बोलते हैं ला नीना ला नीना जो है य जो winds होती है वो इस region की तरफ से south east की तरफ से यहाँ पर हवाएं जो है वो यहाँ पर हवाएं तेजी से बढ़ती हुई आती है और यहाँ पर जो गरम पानी है उसको west की तरफ से ले जाती है तो south east की तरफ से आके south east यानि की इस तरफ से आके यह क्या करती है इसको west की का जो टेंपरेचर उसके अंदर गिरावट आती है यानि कि जो उस समुद्र की सता है वो थोड़ी ठंडी होने लग जाती है कौन सी साइड में सेंटल और वेस्टर पैसिफिक ओश है यानि कि इस तरफ और यहां तक वेस्ट तक पहुंचते पहुंचते यह हवाई कैसी हो जा कि तरफ यह इस्ट की तरफ यहां पर क्या होने लग जाता है तो एल नीनो किसको कहते हैं गरम phase को वार्म फेस को बåला जाता है जो एक बड़े फिनामेना का बोला जाता है यहां पर i l ナन जाथन-ूस यहां एटी एट्स आता है जो आपके पूर्वी एरिया है पूर्वी एरिया कौन से है जैसे की उडिसा है आंदर प्रदेश है और तमिल नाडू है तो आंसर क्या हो जाएगा ओल अफ दा अबव करेक्ट आंसर हो जाएगा वेस्टन गार्ट पढ़ता है वेस्ट की तरफ में ठीक है इसको क्या बोलते है इसको बोलते है पूर्वी एरिया की इस्टन गार्ट फिर आप बात आती है कि यहां पर इस्टन कोट साइड जो है यह आपकी बंगाल की साथ खाड़ी की तरफ पढ़ती है उसके तट्ये शेतर के अराउं और यहां पर यह जो होता है यह बहुत कम वेस्टन कार्ट जो है यह कहां कहां से चलता है यह इस एरिया से चलता है यानि कि यह गुजरात, महराश्या, गोवा, करनाटक, केरल और कुछ एक पार्ट किसका कवर करता है तामिल नाडुका वेस्टन कार्ट की जो सबसे उची जोटी है उसको क्या कहा जाता है तो याद जहाँ पर एक special power दी गई सभी ग्राम सभाव को कि वो जितने भी अनुसूचित शेत्र है वहाँ पर क्या कर सकते हैं जो भी प्राकर्तिक संसादन है उनका प्रबंधन यहाँ पर कर सकते हैं जो भी यहाँ की tribal population है जो जाती है शेत्र जो है यहाँ पर उनको क्या किया जाएगा ग्राम सभाव के active involvement से उनका जो exploitation हो रहा है उसको रोका जाएगा Next is your fish has a head and tail smaller than the middle portion of the body यानि कि जिस भी मचली का जो सर और जो tail है यानि कि जो उसकी पूँच है वो उसका middle portion से क्या होता है चोटा होता है यानि कि यह बहुत चोटा है यह काफी बड़ा है और यह काफी चोटी है यानि कि मुह इसका काफी बड़ा है ठीक है और इसकी tail काफी चोटी है तो ऐसी फिश को यहाँ पर क्या बोला जाता है ठीक है और इसकी बॉडी क्या होती है टेपर्स at both the end यहाँ पर दोनों तरफ से यह कैसी रहती है इस मचली के शरीर के आकार को क्या कहा जाता है जब मचली का सिर और पूच शरीर के मद्ध्यबाग से छोटा होता है औ और शरीर दोनों सिरों पर पतला होता है यानि कि इधर से भी काफी पतला है और इधर से भी काफी पतला है दोनों सिरों से तो क्या बोलता है इसको बोला जाता है स्ट्रीम लाइन यानि कि जब भी इस ट्रैप का कोई बोलते हैं स्ट्रीम लाइन बोलते हैं यह शेप जो होती पानी से उसके ऊपर तक चला जाए और उसके मूँ को कवर ना करें और वो पीछे की तरफ से फिश को यहां पर आगे बढ़ने के लिए पानी के अंदर अलाओ करता है इन में से 1175 में किस ने मुलतान पर आकरमन के और पूरे सिंद पर कबजा कर लिया जब 1175 की बात आती है तो यहां पर सीधा सीधा आंसर हो जाता है मैं हम आंसर हो जाएगा मुहमद गोरी मुहमद गोरी जो है इसकी काफी बड़ी लड़ाईया हुई है किसके साथ में पृत्वी राजचोहान के साथ में है ना और पहले तो यह हार जाता है लेकिन उसके बाद में क्या करता है उसके बाद में यह जीत हासल कर लेता है क्योंकि वहां पर पृत्वी राजचोहान का वहाँ पर युद्ध कर करके उसको हासिल कर लिया 1186 में उसने पंजाब पर यहाँ पर आकरमन किया और उसने खुसरो मलिक जो है उसको यहाँ पर कैद कर लिया और उसको जितना भी एरिया था जितना भी शेतर उसके अंदर आता था उस सबी को अपने अंडर ले लिया तो इसने यहाँ पर पंजाब को भी क्या कर लिया था एक्वाइर कर लिया था जितना भी सतलज के पूर्वी शेतर जो था उस सब को इसने अपने अंडर में ले लिया था और इसके बाद में ये चोहान kingdom की तरफ भी इसने क्या किया move किया और वहाँ पर भी इसने आकरबन किया और उसको भी हासिल किया next is who among the following has been elected as the deputy president of fight इन में से किसको यहाँ पर चुना गया है as deputy president यानि की उपाद्यक्ष fight fight क्या है ये है आपकी अंतर राश्ट्रिय chess संस्थान यानि की international chess federation को बोला जाता है fight ठीक है अब ये अगस्त 2022 में इनको deputy president जो है ये बनाए गया option है आपके विश्वनात आनंद पेंतला हरी कृष्णा या फिर गुजराती विदित या फिर कृष्णा ने शशी करन आंसर हो जाएगा विश्वनात आनंद जो हमारे यांके पहले grand master रहे हैं उसी के अलावा ये पहले राजीव गांदी खेल रतन अबॉड के प्राप्त करता भी रहे 1991 के अंदर खेल रतन राजीव गांदी खेल रतन अबॉड जो है वो पांच बार world champion रहे विश्वनात आनंद को यहां पर deputy president बना दिया है fight का यानि कि international chess federation का तो अब बात आती है कि यहां पर अगर deputy president होगे तो यह किसके just take नीचे हैं यहां कर president यहां के president कौन है यह russian president है russia से belong करते हैं अर्काडी वोरकोवेच जो है इनको यहां पर fight का president बनाया हुआ था और अब यहां पर deputy president कौन होगे विश्वनातन आनंद जोरकोवेच जो है उनको 167 vote यहां पर मिले हैं अर्काडी जोरकोवेच जो है यह पहले से ही यहां पर fight president थे और दुबारा से इनको elect कर लिया गया है इनके favor में 167 votes डले जबकि इनके opponent जो थे एंदरी बैरिस पोलेट्स इनको सिर्फ 16 vote मिले तो इसलिए अर्काडी जोरकोवेच जो है यहां पर ही appoint हुए आपको पता है भी 44th chess Olympiad हुआ जो पिछले week हमने यहां पर weekly test किया था उसमें हमने यह पढ़ा था कि 44th chess Olympiad कहां पर हुआ था Chennai तामिल नाडू के अंदर हुआ था जिसको उजबेकिस्तान जो है उसने जीता अर्मेनिया कोहना के इंडिया रहा 3rd spot पर और यहां पर इसका जो anthem था इसका music anthem था वनक कम Chennai यह किसने लिखा है तो यह music video launch किया है AR रह्मान ने और 44th chess Olympiad के अंदर torch relay चलाया जो था वो event launch किया था अर्काडी वोरकोविक ने किसके साथ में मिलके प्राइम मेनिस्टर नरेंदर मोदी के साथ मिलके और नरेंदर मोदी ने वो जो torch relay जो start करवाया वो torch किसको थमाया विश्वना थनानन्द को उसके बाद में वो 75 ऐसी locations पर वो torch गई है और यह शुरू कब हुआ यह 28 जुलाई से लेके 10 अगस्त तक ही आपका जो event है यह चला है चैनने तामिलनाडू में मलापूरम जगा में उसके अलावा आप याद रख सकते हैं कि हर एक state का जो grand master था उस torch को लेके यहां पर गूमा है इस type का पहला torch relay जो चलाया गया वो chess federation ने चलाया है otherwise यह जो प्रथा है यह सिर्फ आपके Olympics के अंदर follow होती है पहली बार यह chess के अंदर यह torch relay ले चलाने वाले प्रथा follow की गई गोरकोविक जो है इसको सबसे पहली बार fight का president अपोइंट किया गया था अक्तूबर 2018 में और अब दुबारा से अपोइंट हुआ है second term के लिए 2022 में इसने किसको उस वक्त पर replace किया था सक्सीर किया था मैं इसमें total होते है six members ठीक है इस six members के अंदर आपका एक तो होता है governor of RBI एक होता है यहाँ पर deputy governor of RBI जो appoint होता है जिसको in charge बनाया जाता है of monetary policy committee का ठीक है अब यहाँ पर under the section 45 ZB of the amended RBI act of 1934 यानि कि RBI act 1934 को amend किया गया यानि कि इसके अंदर बदलाव किया गया finance act यानि कि विक्त अधिनियम जो आया था 2016 का तो सबसे पहली बार MPC जो आती है monetary policy committee लाए जाती है 2016 में अपरेल 2016 में इसको लाए जाता है RBI act 1934 को amend करके इसके अंदर बदलाव करके और बदलाव की नीती समीति के बारे में यह आपको बताएगा जहाँ पर central government यान कि केंदर सरकार जो है उसके पास में यहाँ पर कुछ शक्तिया दिये हुई है कि वो यहाँ पर 6 सदस्य की monetary policy committee का formation कर सकता है और monetary policy committee जो है वो क्या करेगी वो यहाँ पर policy interest rate जो है उसको निर्धारित करेगी जो यहाँ पर inflation target को achieve करने के लिए मानने होना चाहिए यानि कि जो मुद्रस फिती की जो दर है उसको control में रखने के लिए उसको maintain करके रखने के लिए समालने के लिए जितने भी यहाँ पर ब्याजदर है जो भी policy rates है उनको कौन determine करेगा उनका निर्धारन कौन करेगा monetary policy committee इस टाइब की पहली monetary policy committee जो है वो कब बनाए गई थी 29 September 2016 को बनाए थी यह monetary policy committee जो है यह at least कितनी बार एक साल के अदर मिलेगी तो at least four times a year ठीक है एक year के अंदर यह चार बार जरूर मिलेगी 195 यहाँ पर monetary policy committee थी और उसके बाद में अगस्त के अंदर वापिस से यहाँ पर एक और meeting की जाती है इसके regarding monetary policy committee जो है RBI की अभी यहाँ पर inflation rate 6% से जादा बढ़ता हुआ यहाँ पर चल रहा है और RBI जो है वो सिर्फ 6% तक toleration limit होती है inflation यानकी मुद्रा स्विती की अगर 6% से उपर जाएगा तो RBI को immediately बहुत सारे decisions लेने पड़ेंगे और उसको control करना पड़ेगा with immediate effect तो यहाँ पर अभी policy rate को बढ़ाया गया है 40 basis point से और यहाँ पर अभी 50 basis point से recently इसको बढ़ाया गया और 5.40% जो है वो अभी फिलाल में repo rate जो है वो कितना कर दिया गया है repo rate कर दिया है 5.40% repo rate क्या होता है यह एक वो ब्याजदर है जिस पर जितने भी bank है वो RBI भारती रिजर्व बैंक से उधार ले सकते हैं सरकारी प्रतिभूतिया यानकी government security के against पर की वो आएंगे repurchase agreement के थुरू liquid adjustment facility के थुरू LAF के थुरू यह overnight basis पर एक रात के अंदर अंदर मतलब बहुत ही shortly अगर इनको fund की जरूरत है इनको पैसा चाहिए तो RBI से ले सकते हैं अपनी जो government security government की जो सरकारी प्रतिभूतिया होती है क्या होती है government security जो जहां पर लिखा होता है कि सरकार एक maturity date पर इस person को जिसके पास भी वो security है उसको कुछ एक निश्चेत amount जो है उसके अंदर जो लिखा हुआ है security के अंदर जो amount लिखा हुआ है तो उस पर कितना परसेंट ब्याज देते है 5.40 छीके next is air international day of clean air for blue skies is observed every year on 7th of September 7 सितंबर को मनाया जाता है अंतराष्ट्य दिवस किसका सुच्छ वायू दिवस अंतराष्ट्य सुच्छ वायू दिवस जो मनाया जा रहा है इस साल इसकी theme क्या है the air we breathe the air in us air for future या the air we share correct answer हो जाएगा the air we share इस साल का theme रहा इसका हर साल मनाया जाता है 7 सितंबर 2022 को ये focus करते हैं air pollution यानि कि वाय प्रदूशन जो है उसको यहाँ पर कम करने के लिए सभी का collective accountability और collective action होना चाहिए यानि कि सब्साथ में मिलकर यहाँ पर जिम्मेदारी ले और साथ में मिलकर इसके खिलाफ कुछ कदम यहाँ पर उठाएं कुछ यहाँ पर initiative लेके आएं 26 नमबर 2019 में जो 74th session लगा था United Nations सयुकतराष्ट का उसकी दूसरी कमेटी जो है उसमें इसके regarding resolution पास हुआ था जिसमें यह बोला गया कि इस ट्रैट का एक दिन जो है वो मनाना चाहिए एर पॉलूशन यान कि वायो प्रोडूशन जो है यह सबसे जादा हमारे पातवरन के अंदर बिमारिया फैलाने का कारण है और यह पूरे विश्व के अंदर जो भी बिमारिया या जो भी मृत्य होती है उसका एक सबसे बड़ा ऐसा कारण है जिसको अभी तक avoid नहीं किया जा सकता जिसको ignore नहीं किया जा सकता और जो पूरी तरीके से खतम नहीं हो पा रहा है 99% जो हमारी विश्व की जनसंख्या है वो यहाँ पर प्रदूशित वायू का को प्रदूशित वायू को ग्रहन कर रही है उसमें सास ले रही है यह WHO ने यहाँ पर बताया है 7 मिलियन लोग हर साल मर रहे है बिकॉज अफ वायू प्रदूशन एर पॉलुशन की वज़ए से 90% अफ देम इन लो और मिडल इंकम कांट्री यह किसने बताया WHO के लेसंट प्लानेटरी हेल्थ के अंदर रिपोर्ट के अंदर बताया गया नेक्स्ट इस यहाँ पर यहाँ पर ऑथर कौन है इस बुक के तो आंसर क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा गंटर ग्रास गंटर ग्रास जो है इन्होंने ये टिन ड्रम जो नोवल लिखा ये लिखा था 1959 में जिसको बाद में मूवी के रूप में यहाँ पर डाया गया था यह थोट्स थे गंटर ग्रास ने इसको लिखा था 1959 में टिन ड्रम इसका नाम था और जिसके लिए गंटर ग्रास को 1999 में नोबल प्राइज मिला था लिटरेचर के अंदर एस्ट्रोजन्स आर मेल हॉर्मोन फीमेल ग्रोथ हॉर्मोन या फिर इंसुलेन तो अगर आपने थोड़ा सा भी बायलोजी पढ़ा होगा तो आपको पता होगा एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोण जो है यह दोनों क्या होते हैं फीमेल हॉर्मोन होते हैं तो यहाँ पर हॉर्मोन क्या होते हैं एक क्यामिकल सबस्टांस होते हैं chemical type का आपके body के अंदर secret होता है कहां से निकलता है secret मतलब निकलना कहां से ये निकलता है endocrine glands के अंदर से निकलता है endocrine system के अंदर से ये निकलता है male hormone जिसको testosterone भी कहते हैं testosterone जो होते हैं वो यहाँ पर testis जो होते हैं males के अंदर उदर से release होते है प्यूबर्टी के टाइम पर और जब इसी टायट की प्यूबर्टी जो है व्यसक जब लड़किया टीनेज के अंदर जाती है तो उनके अंदर जब प्यूबर्टी आती है तो आवरिस जो होती है वो female hormone produce करने लग जाती है estrogen जो होता है वो breast को develop करने के लिए यहाँ पर होता है इसके अलाबा दो यहाँ पर main female hormones होते हैं estrogen और progesterone यहाँ पर testosterone जो है इसको बोला तो जाता है यह male hormone है बट females के अंदर भी यह थोड़ा बहुत produce हो सकता है और क्योंकि यहाँ पर small amount इसका चाहिए होता है for various reasons various growth जैसे muscle development, power development के लिए, muscle development के लिए थोड़ा बहुत जो testosterone होता है वो females के अंदर भी produce होता है लेकिन एक small amount होता है milk secreting glands और memory glands को जरुत होती है किसकी इनको जरुत होती है आपके estrogen की जो अभी हमने बाती है estrogen जो hormone है वो क्या करता है milk secreting glands लाता है especially in pregnant women, lactating women जिनोंने भी बच्चे को जरम दिया होता है तो ये सारे hormone जो है, ये secret किये जाते है from endocrine gland जिसको pituitary gland भी बोला जाता है और आज का last सवाल who was the pioneer of social reform movement in the Muslim community यानि कि Muslim समुदाय के अंदर समाज सुधार अंदोलन के प्रणेता कौन थे जो इसको लेके आए आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा options आपके दिये है सैयद अहमत खान, लियाकत अली खान, रहमत अली या फिर आहमेजिना तो answer correct हो जाएगा सैयद अहमत खान जो है इनको बोला गया कि ये Muslim समुदाय के अंदर काफी सारे सुधार लेके आए वो भी समाजिक सुधार लेके है अब यहाँ पर आपको कुछ एक चीज़े है जैसे याद खने की जुरुत है कि इनों ने यहाँ पर Muslimान जो है उनकी मदद की ताकि उनको एक अच्छी आधूनिक शिक्षा मिल सके और यहाँ पर इनों ने Britishers जो है उनको इस टाइप से मोल्ड किया कि Britishers मुसल्मान कॉमिनेटी की तरफ यहाँ पर उनकी सिंपती जो है उनकी तरफ से सपोर्ट जो है वो जनरेट किया इनोंने मुहम्मदन अंगलो ओर्येंटल कॉलेज नोनेज माव कॉलेजिन अलिगर्ड उसका फॉर्मेशन किया 1875 में जो आगे जाके 1920 में जिसको नाम मिला अलिगर्ड मुसलिम युनिवासिटी का इनको साइंटिफिक सोसाइटी का फाउंडर भी कहा जाता है जहाँ पर इनोंने मुसल्मानों के अंदर क्या लेके आई ये साइंटिफिक टेंप्रामेंट याने की उनके अंदर विज्ञानिक सोच लेके आने वाले थे ये आने वाले बोले जाते हैं इन्होंने मुसलिम समुदाय के अंदर अपनी ही भाशा के अंदर जितने भी मुसलिम समुदाये के लोग थे भारत के अंदर उनको आध्धूनिक और स्पेशली जो वेस्टर्न नॉलेज है उसको यहाँपर जैसे की इंगलिश नॉलेज है उसको काफी प्रमोट किया इनका अलिगर्ड मुव्मेंट जो है उसने मुस्लिम समुदाय को यहाँ पर प्रेडित किया, मोटिवेट किया ताकि वो अपने खुद के शेक्षिक संस्थान जो है को खोल सके उसके अलावा यह इस टाइप का पहला कुछ ऐसा मुव्मेंट था जो लाया गया था जिसने मुस्लिम समुदाय और जितना भी हमारे देश के अंदर समाजिक और राजनीतिक जो सहें शीलता थी या मैं कहूं जो सेंसेबिलेटी थी उसको इनवे किया उसको जगाया ठीक है त तो आज जितने भी आपके लाइव टेस्ट के अंदर मौक लाइव टेस्ट के अंदर जितने भी क्वेश्चन आप लोगों ने अगर यह दिया था कल और परसों यह हर साटर्डे संड़े को होता है तो आप भी ओलिबोड की साइट या ओलिबोड की आप पर जाकर इस मौक जाएगा इसके अलावाब मेरा SSC foundation batch भी है, bilingual mode में है, जैसे मैंने आज आपको ये questions कराए हैं, उसी हिसाब से मैं वहाँ पर भी आपको theory plus questions कराऊंगी, तो ये batch आप जोईन कर सकते हैं, अगें शीतल code लगाना यहाँ पर आपको maximum off मिल जाएगा, इस type के अगर आप बहुत सारे mock test देने चाहते हैं, क्योंकि mock test का अगर आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छे question पूछ रखे हैं, एकदम relevant है, तो ये mock test के लिए आप SSC light भी ले सकते हैं, elite भी ले सकते हैं, और SSC super elite भी purchase कर सकते हैं, यहाँ पर super elite के अंदर आपको SSC के जितने भी exams हैं, उनके सारे courses plus mocks म आपको मिल जाएंगे, ठीक है, अभी आपको पता है कि SSC ने काफी सारे changes लाया हैं, अपने पूरे schedule के अंदर, अब GS जो है, GS section काफी जादा यहाँ पर prominent कर दिया है, और GS section यहाँ पर यह अब SSC mains में भी ले आए हैं, for CGL, तो अब आप लोगों को यहाँ पर prepare GS को काफी GA solution, GA video solution आएगा तो आपको पता लग जाएगा, comment करके बता सकते हैं class कैसी लगी, otherwise bell icon को दबा दीजे, आपको notification जो है, यहाँ पर मिल जाएगी, thank you so much everyone, bye bye and take care.